सिधार्थ के सामने बड़ा सच दिपिका बताएगी अपनी सासु माल लवान्या से जुड़े राज का सच हेलो एंड वेलकम दोस्तों आप सभी का इंस्टा फीड में वेलकम है मैं हूँ आपके साथ सोनाली चोहान आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ स्टार प्लस पर टालिकास्ट होने वाला आप सभी का फेवरेट सीरियल दिल को तुम से प्यार हुआ एपिसोड की कहानी के बारे में इस एपिसोड की आने वाली कहानी आप सभी वियर्स के लिए इंट्रस्टिंग होने वाली है आने वाले अपकमिंग ट्रैक में आपको देखने को मिलेगा कि सिधार्त और दीपिका एक साथ में होगे वही सिधार्त दीपिका की बात सुनकर शोग्ड हो जाएगा पूरी करती है बचपन में उनके पैरेंट्स को मार दिया गया था और उस समय वह काफी छोटी थी और इसका जो कातिल है उसका सच का पता लगाने के लिए वह कहेगी कि मैं पाली जाओंगी तो वह बात सुनकर सिधार्त कहने वाला है कि तुम पागल हो गई हो तुम इतनी दूर अ जाएगी और कहीगी कि देखो तुमने डिनर के लिए बुलाया था दिपिका को लेकिन दिपिका ने तुमसे जूट बोला है वह पाली गई है अभी मैंने उसे घंटे पहले देखा है और चिराग शोग्ड हो जाएगा इस बात सुनकर कि दिपिका जी मुझसे जूट नहीं बोल सकती है और उसी समय दिपिका भी पीछे से आ जाएगी और कहेगी मिश्का को कि तुम्हें बड़ा पता है और तुमने मुझे कहा देख लिया मेरे आने से पहले तुम घर भी आ गई हो और जो चिराग है उसके सामने प्रूफ के साथ होती है मिश्का ये भी कहती है कि तो मुझे पर गुस्सा मत करो उससे पहले मैं तुम्हें फोटोस दिखा देती हूं सिधार्थ और डीपिका की तुझा घुласт इस रूम से बाहर जा सकती हो मिश्का की इंसर्ट हो जाती है और जब उसके बाद में चिराग फिर से सवाल करता है कि टिपिका तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो क्या सच में तुम सिधार्थ के साथ बाहर गई थी तो दोस्तों इस एपिसोड की आने वाली कहानी में देखना ये इंट्रेस्टिंग होने वाला है कि जो मिश्का है वो नहीं नहीं चाले चल रही है लेकिन रियालिटी में तो आपको पता ही होगा कि साथी सीरियल में आगे शो के मेकर्स नए ट्विस्ट लेकर आने वाले हैं सीरियल के आगे की तमाम अपडेट जानने के लिए देखते रहे हमारा चैनल इंस्टा फीड धन्यवाद